नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन में आज बात होगी सीबीआई को लेकर सीजेआई के तंज की, केंद्र के मंत्रालयों पर अवमानना की कार्रवाई की। जानेंगे एमएसपी पर सरकार के रुख से क्यों नाराज हैं किसान, पेट्रोल के दो सौ रुपए लीटर पहुंचने का दावा क्यों कर रहा है विपक्ष। बात करेंगे संसद में भिड़े बीजेपी नेताओं की, श्रीलंका में बिगड़ते हालात की और बुलेटिन के आखिर में बात बीजेपी पर भारी पड़ती दिख रही सपा की टोपी की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। तेलंगाना विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने कसी कमर। 4 अप्रैल को हैदराबाद जाएंगे कांग्रेस सांसद राहुल गांधी। 2023 में होंगे तेलंगाना में विधानसभा चुनाव। मिशन गुजरात पर आप अहमदाबाद के साबरमती आश्रम पहुंचे दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और पंजाब के सीएम भगवंत मान। चलाया चरखा, कांग्रेस का तंज, गांधी की फोटो हटाने वालों को याद आए गांधी। एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने साधा बीजेपी पर निशाना, बोले देश में कड़वाहट फैलाने का काम कर रही है बीजेपी, महात्मा गांधी जैसी राष्ट्रीय हस्तियों को बदनाम करने की हो रही है कोशिश। जमानत के लिए अब सुप्रीम कोर्ट पहुंचे एनसीपी नेता नवाब मलिक, हाईकोर्ट के आदेश को दी सुप्रीम कोर्ट में चुनौती, ईडी ने आय से अधिक संपत्ति मामले में की है कार्रवाई। सुर्खियों के बाद बात आज की सबसे बड़ी खबर की। देश में कोई भी बड़ी घटना हो, विपक्षी दल या पीड़ित पक्ष सीबीआई जांच की मांग करता है, क्योंकि सीबीआई पर लोगों को भरोसा है। लेकिन ये भरोसा तभी तक है जब तक मामला राजनीतिक ना हो। जहां आरोपी राजनीतिक दल से जुड़े लोग होते हैं तो सीबीआई पिंजरे का तोता बन जाती है, जो अपने मालिक यानी केंद्र सरकार के कहने पर काम करने लगती है। ऐसे मामलों में सीबीआई जांच पर सवाल खड़े होने लगते हैं। सीबीआई की निष्पक्षता पर ऐसे ही सवाल उठाए हैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने, और सिर्फ सीबीआई पर ही नहीं बल्कि केंद्र की हर जांच एजेंसी पर सवाल उठाए गए हैं। तो क्या कहा सीजेआई ने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
हमने अक्सर देखा है कि किस तरह चुनावों के वक्त केंद्रीय जांच एजेंसियां काफी एक्टिव हो जाती है और विपक्ष के नेताओं पर अपना शिकंजा कसना शुरू कर देती है। विपक्ष लगातार मोदी सरकार पर केंद्रीय जांच एजेंसियों को अपने एटीएम की तरह इस्तेमाल करने का आरोप लगाता आ रहा है, लेकिन अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी सीजेआई एनवी रमणा ने भी सीबीआई को खरी खरी सुनाई है और सरकार के इशारों पर काम बंद करने को कहा है। लोकतंत्र में जांच एजेंसियों की भूमिका और जिम्मेदारी विषय पर लेक्चर देने के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि सीबीआई ने अपनी क्रेडिबिलिटी को खो दी है। सीबीआई को फिर से पब्लिक ट्रस्ट हासिल करने पर ध्यान देना चाहिए। अगर आपको फिर से क्रेडिबिलिटी हासिल करनी है तो सबसे पहले राजनेताओं से गठजोड़ को तोड़ना होगा और साख वापसी के लिए फिर से काम करना शुरू करना होगा। ब्रिटिश शासन में अब तक भारत में पुलिस सिस्टम में कैसे, कब और कितना बदलाव हुआ है, लेकिन समय बीतने के साथ साथ सीबीआई जैसी जाँच एजेंसियाँ सार्वजनिक निगरानी के दायरे में आ गई है। भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण पुलिस की छवि को गहरा धक्का लगा है। अक्सर पुलिस अधिकारी हमारे पास याचिका लेकर आते हैं। ये शिकायत करने की आम चुनावों के बाद सरकार बदलने के बाद नई सरकारें उन्हें परेशान करती है। आपको याद रखना होगा कि जनप्रतिनिधि और सरकारें समय के साथ बदलती रहती है, जबकि आप स्थायी है। शासक बदलते हैं, लेकिन प्रशासन और व्यवस्था स्थायी रहती है। वक्त के साथ पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव बदलते रहेंगे, लेकिन आप परमानेंट है। सीजीआई ने एजेंसियों को नसीहत देते हुए साफ कहा है कि सरकारें बदलती रहेंगी, लेकिन एजेंसियाँ परमानेंट है। लोगों का भरोसा एजेंसियों के ऊपर से उठ गया है, क्योंकि एजेंसियाँ अब सरकार की गुलाम बनती जा रही है। आपको बता दें कि हाल ही में केंद्रीय जाँच एजेंसियों के गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। महाराष्ट्र कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट और बॉम्बे हाई कोर्ट से अपील की है कि वो बीजेपी की ओर से केंद्रीय जाँच एजेंसियों का बेजा इस्तेमाल पर रोक लगाने के लिए स्वतः संज्ञान ले।
सीबीआई को निष्पक्ष रूप से जाँच करनी चाहिए। सवाल सीबीआई की योग्यता पर नहीं, उसकी निष्पक्षता पर है। सवालों में सिर्फ केंद्र की जाँच एजेंसियाँ ही नहीं हैं, बल्कि केंद्र सरकार के तमाम मंत्रालय भी सवालों के घेरे में हैं, जिन पर कोर्ट की अवमानना के मामले चल रहे हैं। तो आखिर क्यों केंद्र के मंत्रालय फंसे हैं मुश्किल में, देखते हैं ये रिपोर्ट।
भारत का कानून इतना मजबूत है कि जनता कोर्ट के आदेश को कभी अस्वीकार्य नहीं करती, लेकिन लगता है कि जनप्रतिनिधि कानून से खुद को ऊपर समझते हैं, तभी तो कोर्ट के हुक्म को अनदेखा करते हैं। ये मसला किसी राज्य का नहीं है, बल्कि केंद्र सरकार के 42 मंत्रालयों का है, जिन पर कोर्ट की अवमानना के करीब 2000 से ज्यादा केस पेंडिंग है। इनमें रेल मंत्रालय का नाम सबसे ऊपर है। ये केस समय पर जवाब दायर न करने, अदालत के आदेशों पर अमल न करने के चलते हुए हैं। अब ऐसे मंत्रालयों की पहचान कर उनमें सुधार के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने एक रिपोर्ट कानून मंत्रालय से तैयार कराई है। इस रिपोर्ट के बाद कानून मंत्रालय को मामले में गाइडलाइन तैयार करने को कहा गया है, ताकि दिशा निर्देशों के माध्यम से ये सुनिश्चित किया जा सके कि अदालतों में मंत्रालयों के अधिकारी समय से अपना जवाब और हलफनामा दायर कर सके और अदालत की अवमानना से बचा जा सके। रिपोर्ट में सामने आया है कि ज्यादातर मामलों में अधिकारियों ने घोर लापरवाही बरती है। ये लापरवाही भविष्य में दोबारा ना हो, इसके लिए दिशा निर्देश तैयार करने पर कानून मंत्रालय काम कर रहा है। अधिकारियों में भी अपील दायर करने की समय सीमा और जवाबदेही तय करने का काम किया जाएगा। अब भले ही रिपोर्ट के आधार पर समीक्षा की बात कही जा रही हो, लेकिन मंत्रालयों की लापरवाही सरकार को कटघरे में खड़ा करती है।
मुश्किल में केंद्र के मंत्रालय ही नहीं बल्कि देश के किसान भी मुश्किल में हैं। किसानों की मुश्किलों के पीछे भी केंद्र ही जिम्मेदार है। किसानों की एमएसपी की मांग आज भी केंद्र सरकार ने पूरी नहीं की है। इस बीच केंद्र सरकार की तरफ से किसानों को एक चिट्ठी लिखी गई। किसानों ने जब इसके जवाब में सरकार से सवाल किए तो सरकार खामोश हो गई। तो क्या कहा किसानों के सवाल के जवाब में सरकार ने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
फसलों का न्यूनतम समर्थक मूल्य यानी एमएसपी को लेकर केंद्र और संयुक्त किसान मोर्चा यानी एसकेएम आमने सामने आ गए हैं। किसानों के तेवर लगातार तल्ख होते जा रहे हैं, वो अब ज्यादा इंतजार करने के मूड में नहीं नजर आ रहे। किसानों के गुस्से को देखते हुए कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने भी एमएसपी कमेटी को लेकर एक पत्र एसकेएम को लिखा है, जिसमें एसकेएम की ओर से उन लोगों के नाम बताने को कहा गया जिन्हें एमएसपी कमेटी में जगह दी जानी है। लेकिन एसकेएम ने इस पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं और साफ कर दिया कि जब तक सरकार उनके सवालों का जवाब नहीं देगी, वो एमएसपी कमेटी के लिए अपनी ओर से कोई नाम नहीं देंगे। किसानों का यह आरोप है कि केंद्र सरकार एमएसपी कमेटी के नाम पर मामले को लटकाना चाहती है। मोर्चा से जुड़े भारतीय किसान यूनियन एकता के जगमोहन सिंह ने कहा कि केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने एक तरफा बात कही है। केंद्र ने हमसे दो नाम मांगे थे। केंद्र की चिट्ठी के जवाब में हमने पूछा था कि कमेटी के मेंबर और चेयरमैन कौन होंगे। चेयरमैन कृषि से जुड़ा होगा या फिर कोई राजनीतिक नेता। हम चाहते हैं कि कोई किसान चेयरमैन बने। हमारी कुछ चिंताएं भी हैं जिसका निराकरण सरकार ने नहीं किया है। ये कमेटी कैसे काम करेगी? कमेटी कब तक अपना काम पूरा करेगी? इस कमेटी की सिफारिशें तुरंत लागू होंगी या पिछली कमेटियों की तरह फाइल धूल फांकती रहेगी? कमेटी की सिफारिशें सरकार के लिए बाध्यकारी होंगी या सरकार इसमें संशोधन कर देगी? हमें हमारे सवालों के जवाब चाहिए। एसकेएम ने साफ कर दिया कि पहले सरकार ये साफ करे कि कमेटी की सिफारिश तुरंत लागू हो और कमेटी में ऐसे लोग हों जो किसानों की तकलीफें समझते हों। मोर्चा ने कहा कि जब तक इन सवालों के जवाब नहीं मिल जाएँगे, उसकी तरफ से सदस्यों के नाम भेजने का कोई मतलब नहीं है। किसान नेता ने कहा कि हमारी ओर से सरकार को 24 मार्च को ईमेल भेजकर स्थिति स्पष्ट करने के लिए कहा गया। उसके बाद 30 मार्च को भी रिमाइंड कराया गया। इसके बाद भी अब तक सरकार से कोई जवाब नहीं मिला है।
एमएसपी पर सरकार कमेटी बनाने को तैयार है, लेकिन कमेटी की सिफारिशें मानी जाएँगी इसका जवाब सरकार नहीं दे पा रही है। जवाब देश की जनता भी सरकार से मांग रही है कि रोज रोज पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, हर चीज महँगी हो रही है, आखिर इस महँगाई से राहत कब मिलेगी? इसे लेकर विपक्षी दलों ने भी सरकार को घेरा है।
चार राज्यों में मिली जीत के बाद बीजेपी सरकार जश्न मनाने में बिजी है और 2024 की तैयारी में जुट गई है। तो वहीं जिस जनता ने उसे सत्ता तक पहुंचाया वो उसको भूल चुकी है। तभी तो देश में हर रोज पेट्रोल, डीजल और गैस के दाम बढ़ाकर आम जनता को महँगाई का करंट लगाया जा रहा है। लेकिन इस बीच विपक्षी पार्टियाँ भी मोदी सरकार को घेर रही हैं। खासतौर से कांग्रेस लगातार जनता की आवाज मोदी सरकार तक पहुंचाने का काम कर रही है।
कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने महँगाई को लेकर पीएम मोदी को आड़े हाथों लिया और कहा कि प्रधानमंत्री महँगाई के मामले में धर्मनिरपेक्ष हैं, क्योंकि वो किसी के साथ भेदभाव नहीं करते। इस देश में महँगाई अब इवेंट बन गई है। देश महँगे मोदीवाद से पस्त और त्रस्त है। भाजपा की चुनावी जीत लूट का लाइसेंस बन गई है और एक अप्रैल से जो महँगाई बढ़ाई गई, उससे जनता पर एक लाख पच्चीस हजार चार सौ सात करोड़ रुपए का बोझ पड़ा है। रणदीप सुरजेवाला ने किसानों का भी जिक्र करते हुए कहा कि पीएम मोदी किसानों से भी किसान आंदोलन का बदला ले रहे हैं, तभी तो डीएपी खाद की बोरी की कीमत में एक सौ पचास रुपए का इजाफा कर दिया गया है। पिछले बारह दिनों में पेट्रोल डीजल की कीमत में सात रुपए बीस पैसे का इजाफा किया गया है। रसोई गैस की कीमतों में कई बार इजाफा किया जा चुका है। तेल और गैस की बढ़ती कीमतों से सरकार एक लाख करोड़ का मुनाफा काट रही है, जबकि जनता महँगाई के बोझ से मरी जा रही है। तेल की कीमतों से लेकर दवाइयां तक महँगी हो चुकी हैं। कांग्रेस के साथ सपा ने भी महँगाई को लेकर सवाल उठाए हैं। सपा चीफ अखिलेश यादव ने ट्वीट किया, जनता कह रही है कि अस्सी पैसे प्रतिदिन या लगभग चौबीस रुपए महीने के हिसाब से पेट्रोल के दाम यूँ ही बढ़ते रहे तो अगले जो चुनाव नवंबर दिसंबर में होंगे, इस बीच सात महीने में दाम लगभग एक सौ पिछहत्तर रुपए बढ़ जाएँगे। मतलब आज के सौ रुपए लीटर से बढ़कर पेट्रोल दो सौ पिछहत्तर रुपए लीटर हो जाएगा। यह है भाजपाई महँगाई का गणित। मोदी सरकार बढ़ती महँगाई के लिए रूस यूक्रेन जंग को जिम्मेदार मान रही है, लेकिन ये जंग चुनावों के वक्त भी हो रही थी। उस वक्त मोदी सरकार ने दाम बढ़ाने पर रोक लगा रखी थी, यानी चुनावों के वक्त मिली राहत जनता के साथ छलावा था और मोदी सरकार का धोखा।
महँगाई को लेकर देश की जनता परेशान है तो मोदी सरकार अपने सांसदों को लेकर परेशानी में दिख रही है। दरअसल आज संसद में बीजेपी के सांसद ही आपस में भिड़ गए, जिसमें से एक मोदी सरकार में मंत्री भी हैं। तो किस बात पर सदन में भिड़े बीजेपी सांसद, देखते हैं ये रिपोर्ट।
सदन में विपक्ष के विरोध के बीच मोदी सरकार विवादित बिल को भी पास करवाने में कामयाब हो जाती है। चाहे सड़क से लेकर संसद तक हंगामे का शोर बरपता रहे, विपक्ष के नेता कितना भी विरोध क्यों ना कर ले, सरकार सदन में अपनी ताकत के दम पर जोर जबरदस्ती से बिल को कानून की शक्ल दे देती है। लेकिन इस बार एक बिल को लेकर बीजेपी के ही दो दिग्गज नेता आमने सामने आ गए। जनसंख्या नियंत्रण पर बीजेपी सांसद राकेश सिन्हा की ओर से बढ़ाए गए बिल पर स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने इनकार कर दिया। उनके दखल देने के बाद सिन्हा को अपने विधेयक को वापस लेना पड़ा। दरअसल सिन्हा ने जुलाई 2019 में प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया था। इस विधेयक में दो बच्चों वाले नियम को लागू करने की मांग की गई थी, जबकि इसके उल्लंघन पर कार्रवाई के लिए भी कहा गया था। इसी बिल को लेकर मांडविया ने कहा कि बढ़ती जनसंख्या कई समस्याओं का कारण होती है, पर उन्हें पूरा विश्वास है कि शिक्षा और जागरूकता के प्रसार से जनसंख्या नियंत्रण के लक्ष्य को हासिल किया जा सकेगा। मांडविया के मुताबिक देश में प्रजनन दर दो प्रतिशत तक पहुँच गई है। साल 2025 तक इसे और कम करने की ओर देश आगे बढ़ रहा है। देश में जनसंख्या वृद्धि की दर भी लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है।
1971 में जनसंख्या वृद्धि दर दो दशमलव दो शून्य प्रतिशत थी, जो 2011 में बढ़कर एक दशमलव चौसठ प्रतिशत हो गई। इन आंकड़ों को पेश करने के साथ ही उन्होंने कहा कि इस बिल की कोई आवश्यकता नहीं है। उनके इस इनकार ने बीजेपी में तकरार के साफ संकेत दे दिए हैं, जिससे विपक्ष की ताकत को बल मिल गया है।
जिस बिल की जरूरत नहीं है उसे क्यों पेश किया जा रहा है? दरअसल निशाने पर एक समुदाय है। बीजेपी को वोट की चिंता नजर आ रही है। मुश्किल में इस समय भारत के पड़ोसी भी नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान में सरकार मुश्किल में दिख रही है तो श्रीलंका में जनता मुश्किल में है। महँगाई को लेकर श्रीलंका में जबरदस्त आक्रोश नजर आ रहा है। लोग सड़कों पर हैं, तो क्यों बढ़ रही है श्रीलंका में महँगाई? देखते हैं ये रिपोर्ट।
आर्थिक कंगाली से जूझ रहे श्रीलंका में हालात बद से बदतर हो गए हैं। हर तरफ मौजूदा सरकार के खिलाफ गुस्सा नजर आ रहा है। ये गुस्सा गुरुवार को हिंसा में बदल गया था, जब लोगों ने श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के इस्तीफे की मांग करते हुए उनके आवास को घेर लिया था। सैकड़ों प्रदर्शनकारी भीषण आर्थिक संकट के लिए राष्ट्रपति राजपक्षे को जिम्मेदार मानते हुए इस्तीफे की मांग कर रहे थे। आंदोलन के हिंसक होने से कई लोग घायल हो गए और वाहनों में आग लगा दी गई। इसके बाद 45 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया और कोलंबो शहर के ज्यादातर इलाकों में कुछ देर के लिए कर्फ्यू लागू कर दिया गया था। श्रीलंका ने राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के आवास के पास हुए हिंसक प्रदर्शन को शुक्रवार को आतंकी घटना करार दिया है। आर्थिक संकट के बीच बिगड़े हालात के बाद श्रीलंका में आपातकाल का ऐलान कर दिया गया है। शुक्रवार देर रात राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने यह ऐलान किया है। श्रीलंका इस वक्त भारी आर्थिक संकट से गुजर रहा है। देश में ईंधन खत्म हो चुका है और लोगों को कई घंटों के पावर कट का सामना करना पड़ रहा है। देश में हालात ऐसे हैं कि कागज की कमी के चलते सभी परीक्षाओं को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। हिंसक प्रदर्शन पर राष्ट्रपति राजपक्षे ने कहा, मेरा मानना है कि ये श्रीलंका में सार्वजनिक आपातकाल की घटना थी। इसके लिए जरूरी हो गया था कि ऐसे सख्त कानून को लागू किया जाए जिससे सुरक्षा बलों को और उन्हें हिरासत में लेने का व्यापक अधिकार मिल जाए। राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने सार्वजनिक सुरक्षा अध्यादेश की धाराएँ लागू की हैं, जो उन्हें सार्वजनिक सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था के संरक्षण, विद्रोह के दमन, दंगा या नागरिक हंगामा या आवश्यक आपूर्ति के रखरखाव के लिए नियम बनाने का अधिकार देता है। श्रीलंका के बिगड़े हालात के बीच भारत ने पड़ोसी देश श्रीलंका को हर संभव मदद का आश्वासन दिया है, लेकिन श्रीलंका की जनता राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे को इन हालात के लिए जिम्मेदार मान रही है। आने वाले दिन श्रीलंका के लिए और मुश्किलों भरे हो सकते हैं। अगर जनता पर ज्यादा कड़े कानून लगाए गए तो जनता बगावत भी कर सकती है। फिलहाल श्रीलंका की सड़कों पर पुलिस और फोर्स का कब्जा हो गया है।
और बुलेटिन के आखिर में बात अखिलेश की टोपी को देखकर बीजेपी में बढ़ते टोपी प्रेम की।
पाँच में से चार राज्यों के चुनाव नतीजे बीजेपी के पक्ष में आए। इन चार राज्यों में बीजेपी की जीत का क्रेडिट पीएम मोदी को दिया गया, लेकिन यूपी चुनावों में मोदी और योगी के अलावा लाल टोपी ने भी खूब सुर्खियाँ बटोरी। इस लाल टोपी पर पीएम मोदी और सीएम योगी ने काफी तंज भी कसे थे, लेकिन अखिलेश की ये टोपी अब खुद पीएम मोदी ने पहन ली है। साथ ही पूरी बीजेपी ब्रिगेड को पहनाई जा रही है। क्या है इस टोपी की कहानी, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
पाँच में से चार राज्यों में बीजेपी को दोबारा सत्ता तक पहुँचाने वाले पीएम मोदी हर इश्यू को इवेंट बनाने में माहिर हैं। पीएम मोदी अपने फैशन स्टाइल को लेकर भी अक्सर खबरों में बने रहते हैं। इस बार सपा चीफ अखिलेश यादव की वजह से पीएम मोदी खबरों में आ गए हैं। यूपी विधानसभा चुनावों में लाल टोपी ने खूब सुर्खियाँ बटोरी थी। ये लाल टोपी समाजवादी पार्टी का आइकन है, जो समाजवादी चीफ अखिलेश यादव से लेकर हर सपा नेता और कार्यकर्ता पहनता है। अब ऐसी ही टोपी में पीएम मोदी से लेकर बीजेपी का हर नेता नजर आने वाला है। पीएम मोदी तो पहले ही टोपी पहनकर सुर्खियाँ बटोर चुके हैं। बस पीएम मोदी की टोपी का रंग सुर्ख लाल की जगह भगवा हो गया है। आपको बता दें कि यूपी चुनाव प्रचार के लिए जब पीएम मोदी वाराणसी पहुँचे थे और अपने इस रोड शो में पीएम मोदी ने सपा नेताओं की तरह ठेठ देसी स्टाइल में टोपी पहनी थी, जो बिल्कुल सपा की लाल टोपी से मिलती जुलती थी। अब यही टोपी बीजेपी के लिए शान की बात बन गई है, क्योंकि पीएम मोदी को लगता है कि इस टोपी ने ही उन्हें चार राज्यों की सत्ता दिलाई है। सपा तो सत्ता से दूर हो गई, लेकिन इस टोपी ने यूपी सहित चार राज्यों में बीजेपी का बेड़ा पार लगा दिया है। यूपी चुनाव प्रचार के दौरान पीएम मोदी ने वाराणसी में रोड शो के दौरान भगवा टोपी पहनी थी। 11 मार्च को अहमदाबाद में रोड शो के दौरान भी वो भगवा टोपी में दिखे। अब ये टोपी बीजेपी नेताओं की पसंद बन गई है। संसद सत्र के दौरान अब उसी स्टाइल की टोपी बीजेपी अपने सभी सांसदों तक पहुँचा रही है। संसद का बजट सत्र चल रहा है और ऐसे में बीजेपी के लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसदों तक इस भगवा टोपी को पहुँचाने की जिम्मेदारी बीजेपी संसदीय दल के कार्यालय को दी गई है। बीजेपी संसदीय दल कार्यालय लोकसभा और राज्यसभा के सभी 400 बीजेपी सांसदों को टोपी वाली ये विशेष किट पहुँचाने में लगा हुआ है। अब सपा नेताओं की तरह बीजेपी भी इस खास टोपी से जानी जाएगी।
तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।